यहां पर अमरीका और इंडिया का कंपेरिजन करें तो इंडिया बहुत अच्छा है पिछले बारा घंटे से भी ज्यादा समय हो दिया लाइट ही नहीं है हमने चाय भी किसी ओर से मंगा कर पी रहे हैं मौर्डिंग टी के लिए अब खाने की चिंता हो रही है कि कहा क्या करेंगे अब खाना भी साइद कहीं से प्रपेर होके आएगा बोल तो क्रेडिट दे दो देती ते इस चाय जो है प्रीटी की फेंड ने बनाई है अकिती ने जो बड़ी अच्छी थी कड़क साउथ इंडियन चाय थी एक तरह से बड़ी अच्छी दगी है लोगाई देखोगा हम अ आज यहां पूरी राच से लाइट होने है और अशे यहां जाती नहीं है है अब आज मंडे है रुद्रवीर स्कूल चला गया है I think 31st है रुद्रवीर स्कूल चला गया है और मैं सारा काम कंप्लीट हो गया है अल्मस्ट 7.30 होए है और रोटी बन चुकी है चावल बन चुक बर्गर स्नाग बन चुका है यह बर्गर स्नाक कार बन चुका है जो रुद्रवीर को दिया था तो मैंने और विपन ने भी अपने लिए बढ़ाया है तो यह बन चुका है और अब बेसिकली हम लोग विपन दूद ले आए अभी हम दोनों बैटके अराम से चाय पिएंगे तो अगर को एंजॉय करेंगे मम्मी पापा तो है नहीं युएस गए में तो मॉर्निंग से ही काम कटब होगे एक तरह से बस अब होफुली थोड़ी बहुत प्रेस होगी वो मैं कर लूँगी सुबै से ही हमारे कर के पीछे बहुत ज्यादा गहमा गहमी चल रही है क्योंकि आज है छट फूजा तो लास दे आज चट फूजा तो लोग अपने पूजा कर कर के आ रहे है और मैं आपको दिखाते हूं कि कितना रश है सुबै तीन चार बजे से डोल बज रहे हैं पटाके हो रहे हैं बहुत ज्यादा रश है पीछे आने जाने वालों का तो मैं अभी आपको दिखाते हूं यह आप सुनी सकते हो कि कितना बिजी रोड पीछे से चल रहा है हमारे भर के बैक साइड से अब देखिए लोग आ रहे हैं जा रहे हैं सुन्दर सुन्दर सज के देखिए कितनी सुन्दर सुन्दर सजी में लेडिस पास है छट पुझा करकर के आरहे हैं सुबह से 3.50 वज़ते ही तात्वा चल लिया था वेड ही दो जे में लेडी है चड़ पूजा करती है अब बस नाइन अग्लोक होने वाले हैं हम लोग विपिन का वेट कर रहे है और बुनो को बुनो ने डिनर कर लिया है उसको ले किया है वाक कर आने के लिए बाहर सुरुद्रवीर वाक कर आ रहा है उसको आज मैं पूरा दिन बोर हो गई और बस काम कुछ था होनी जल्दी खतब हो गया था और बोर हो गई और वेट कर रही थी कि कभवे पिन आएंगे थोड़ा